Hello everyone, welcome back to my channel. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे unit 2 hygiene in foundation of nursing volume 2 bsc nursing second semester. Unit 1 health assessment हम लोग डिस्कस कर चुके, वीडियो अपलोडेड है चैनल पे। अगर आपने नहीं देखा तो पहले आप यूनिट 1 हेल्थ असेसमेंट अपना कवर अप कर लीजिए। हम डिस्कस करेंगे यूनिट 2 hygiene. हम डिस्कस करते हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, क्योंकि यूनिवर्सिटी एग्जाम में आपके जितने भी क्वेश्चंस आते हैं वो सारे आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग आते हैं। सिलेबस में हर एक पॉइंट को आपको बहुत ही अच्छे से अपना कवर अप करना है, क्योंकि आपका फाउंडेशन ऑफ नर्सिंग का थ्योरी एग्जाम प्लस प्रैक्टिकल भी होगा। आप साथ ही साथ जानते हैं कि 75 मार्क्स में foundation, uh, semester 1 and foundation semester 2 both आएगी, इसीलिए आपको हर एक, अ, चैप्टर को, हर एक टॉपिक को अच्छे से आना चाहिए। सो, हम स्टार्ट करते हैं hygiene यूनिट को। सबसे पहले हम बात करते हैं कि ऐसे कौन से पॉइंट्स हैं जो आपके सिलेबस में मेंशन है जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले आपको hygiene के बारे में पता होना चाहिए, उसके फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग जो hygiene प्रैक्टिस में करते हैं। आपको, अ, हाइजीनिक केयर पता होनी चाहिए, उसके indication, purpose, effect of neglected care. आपको केयर किस में आनी चाहिए, स्किन में आनी चाहिए। उसके बाद में आपको प्रेशर पॉइंट्स की आनी चाहिए, और साथ ही साथ प्रेशर के जितने भी असेसमेंट होते हैं जैसे कि ब्राडन स्केल और नॉर्टन स्केल, उनकी जो, अ, वैल्यू है वो आपको पता होनी चाहिए। जैसे आपने पेन स्केल के वैल्यू आपको याद होगी कि, अ, सीवियर आपका मोर देन 6 होता है, 3 टू 5 आपका मॉडरेट होता है। साथ ही साथ प्रेशर अल्सर आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उसमें कॉज, स्टेजेस, मैनिफेस्टेशन ये आपको पता होना चाहिए। पेरिनियल केयर और menstrual care, oral care, care of eyes, ears, nose, including आपके जितने भी असिस्टिव डिवाइस हैं वो सब आपका hygiene यूनिट में कवर अप करते हैं। मैं आपको ये चीज़ स्टार्टिंग में क्लियर कर देती हूँ कि हम इसमें जितना भी पोर्शन कवर अप करेंगे वो एज अ थ्योरी पोर्शन होगा। जो आपका प्रोसीजर पोर्शन हो उनको हम सेपरेटली करेंगे। आपको कोई भी प्रोसीजर में डाउट आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करना है, उनको सेपरेटली मैं कोशिश करूँगी कवर अप करने की, क्योंकि एक वीडियो में एक वन शॉट में थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल, अ, साथ में कंप्लीट होना है वो पॉसिबल नहीं है, वो लिटिल बिट डिफ़िकल्ट है। इसीलिए आज की वीडियो में हम कवर अप करेंगे hygiene यूनिट में थ्योरी। प्रैक्टिकल की अगर मैं बात करूँ तो आपके लिए प्रोसीजर इंपॉर्टेंट होते हैं, आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट होते हैं, प्लस आपको कैसे, अ, कैसे परफॉर्म करना है, कैसे आपको एक्सप्लेन करना है, कैसे डॉक्यूमेंटेशन करना है, तो ये सारी चीज़ होती है। जो प्रोसीजर आपको डिफिकल्ट लगे, जो आपको प्रोसीजर ना समझ में आए, आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिएगा, प्रोसीजर को मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगी। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं hygiene से। तो आप टर्मिनोलॉजी में फर्स्ट हेडिंग देख रहे हो hygiene, ये hygiene की डेफिनेशन ये आपको आनी चाहिए। Hygiene is defined as the science and art which is associated with the prevention and promotion of health. Hygiene is science of health which includes all the factor contributing to healthful living. अगर मैं बात करूँ hygiene क्या है, तो hygiene एक डिफाइन करती है साइंस को और आर्ट को, जिससे हम लोग क्या करते हैं, प्रिवेंट करते हैं हमारी हेल्थ को और प्रमोट करते हैं हमारी हेल्थ को। ऑफ कोर्स ये बात है, hygiene से हम लोग डिजीज़ को क्योर कर सकते हैं, डिजीज़ को रोक सकते हैं और हमारी हेल्थ को क्या कर सकते हैं, प्रो-, प्रमोट कर सकते हैं। तो ये आपकी क्या है, डेफिनेशन है hygiene की। नेक्स्ट बुक में कुछ और सिंपल डेफिनेशन मेंशन है hygiene की, मैं उसको भी बताती हूँ। जो चीज़ आपको सिंपल लगे वो आप कवर अप कर सकते हैं। What is hygiene? Hygiene defined as the science and the art associated with the preservation and promotion of health. Hygiene defined as that, uh, science of health which includes all the factor contributing to the healthful living. Simply आपको डेफिनेशन जो उसमें एक में दे रखी है उसको सिर्फ और सिर्फ इन्होंने क्या कर दिया, दो पॉइंट्स में एलिबरेट कर दिया है। जो आपको इजी लगे आप उसको क्या कर सकते हो, लर्न कर लीजिएगा। Next, types of hygienic practices. अब आप एक डायग्राम देख रहे हो, इस डायग्राम से आपको क्लियर होगा कि किस तरीके से हम स्टॉप कर सकते हैं माइक्रोब्स को और क्या आपके लिए गुड hygiene है और क्या आपके लिए बैड hygiene है। हमारी हेडिंग है टाइप्स ऑफ hygiene. तो hygiene की अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहला hygiene टाइप है सोशल hygiene, नेक्स्ट आपका इंडस्ट्रियल, नेक्स्ट आपका सोशल hygiene, नेक्स्ट आपका प्रिवेंटिव मेडिसिन, नेक्स्ट आपका पर्सनल hygiene. जब, अ, आप hygiene के फैक्टर्स बताएँगे तो सबसे पहले आपको hygiene की डेफिनेशन बतानी है, टाइप्स ऑफ hygiene बताना है। नेक्स्ट आप बताएँगे फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग hygiene प्रैक्टिसेस। ये पॉइंट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि सिलेबस में एज इट इज़ ये टॉपिक मेंशन है। तो सबसे पहले पर्सनल प्रेफरेंस, मतलब कि आपको खुद के डिज़ायर्स को और खुद के, अ, क्लियर, अ, खुद के आपको एक्टिविटीज़ जो भी डेली लिविंग की होती है उनको आपको क्या रखनी है, hygiene, मतलब कि साफ रखनी है, क्लीन रखनी है, आपको अपना केयर करना है। ये सारी चीज़ें आपके आएँगी पर्सनल प्रेफरेंसेस में। नेक्स्ट है सोशल प्रैक्टिसेस। सोशल प्रैक्टिस में आते हैं जैसे कि आपके, अ, आप for example as a child देखते हो बच्चों को, अगर उन्होंने स्नीज करा तो वो ऐसे स्नीज कर देते हैं without the use of handkerchief और नी, मतलब कवर नहीं करेंगे नोज और माउथ को, जिसकी वजह से, अ, जो वायरस होता है ऑफकोर्स ये होता है वो इन्वायरमेंट में आता है और अदर पीपल, अदर चिल्ड्रन को क्या करता है, हार्म करता है। तो ये क्या आएगा आपके सोशल प्रैक्टिसेस में आएगा। कभी-कभी पीयर ग्रुप के बिहेवियर की वजह से भी हा-, ये hygiene प्रैक्टिस क्या करती है, अफेक्ट करती है लिविंग कंडीशन को। नेक्स्ट पॉइंट आपका सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस। अब ये सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस कैसे अफेक्ट करता है? आप कोई भी चीज़ प्रोडक्ट या कोई भी आप सप्लाईज करते हो वो सब आपको क्या आता है, इकोनॉमिक, मतलब मनी से। अगर आपके पास मनी है तो ऑफकोर्स ये बात आप अफोर्ड कर सकते हो। रोज, अ, टूथ।
को क्लीन करना इंपॉर्टेंट है। आप टूथब्रश टूथपेस्ट अफोर्ड कर पाते हो, इसलिए आप अपने टूथ को क्लीन रखते हो, इसीलिए आपकी ओरल hygiene रहती है। अगर आपके पास मनी नहीं होगा, इकोनॉमिक आपका स्टेटस लो होगा, तो आप अफोर्ड नहीं कर पाओगे। अगर आप अफोर्ड नहीं कर पाओगे तो ऑफकोर्स ही बात है, आपका hygiene लेवल क्या हो जाएगा, लो हो जाएगा। हेल्थ बिलीफ एंड मोटिवेशन, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए अगर आपकी हेल्थ मतलब आपकी जो तबीयत है जो आपकी है वो सब किससे है, बेसिक hygiene से। बेसिक hygiene मतलब कि oral hygiene, bathing, eliminating, shaving, brushing and styling hair, ये भी आपके किसमें आता है, बेसिक बेसिक hygiene में आता है। नेक्स्ट है आपका कल्चरल बिलीफ्स। कल्चरल बिलीफ्स आपका पर्सनल वैल्यू की तरफ ही आता है। फॉर एग्जाम्पल अभी आ, मैं बात करूँगी, अब फेस्टिवल था होली का, तो होली के फेस्टिवल में सबके वहाँ घर में बहुत साफ सफाई हुई, सबके बहुत अच्छे से क्लीन करा गया, तो वो आपका आता है कल्चरल बिलीफ। नेक्स्ट है फिजिकल कंडीशन। फिजिकल कंडीशन में कुछ फिजिकल लिमिटेशन या डिसेबिलिटीज़ होती है जिसके कारण से hygiene केयर होती है। जैसे कि क्लाइंट को ट्रैक्शन है, ये ट्रैक्शन क्या होता है? अगर मैं बात करूँ जो अगर आपने ऑर्थो वार्ड में वर्क कर तो आपको पता होगा, नहीं तो मैं आपको बता दूँ जिससे आपको याद हो जाएगा। ट्रैक्शन और एक स्प्लिंट होता है। कभी भी जैसे फॉर एग्जांपल एक पर्सन का पैर टूटा है तो हम लोग उसके आ, कोई भी फोर्स के थ्रू से बांध देते हैं। जैसे कि अगर आपने देखा होगा हॉस्पिटल में तो ईट मतलब कि ब्रिक को बांध देते हैं और वो उसको फोर्स करता है, जिसकी वजह से क्या होता है स्किन के अपोजिट तरफ फोर्स जनरेट होता है। तो ये आपका होता है ट्रैक्शन। तो इस सब में भी आपको ये कोई भी कैसे भी फिजिकल कंडीशन हो आपको hygiene मेंटेन करना है। तो ये कुछ ऐसे फैक्टर्स है जो क्या करेंगे, इन्फ्लुएंस करेंगे hygiene प्रैक्टिस को। नेक्स्ट आपके हेडिंग है पर्सनल hygiene. पर्सनल hygiene की definition. Personal hygiene defined as the healthy practices and lifestyles help the maintain help in the maintenance and promotion of individual health physically, emotionally, socially and spiritually. तो ये पर्सनल hygiene क्या है? ये एक ऐसी हेल्थ प्रैक्टिसेस है जिसकी वजह से हमारी लाइफ स्टाइल मेंटेन हो जाती है, प्रमोशन होता हमारा फिजिकल हेल्थ में, इमोशनल हेल्थ में, सोशल और स्पिरिचुअल हेल्थ में। ऑफ कोर्स ही बात है, ये सारे फैक्टर्स आपको हेल्थ को अफेक्ट करते हैं और hygiene आपके हेल्थ को क्या करती है, प्रमोट करती है। पर्पसेस क्या है, इससे हम लोग प्रिवेंट कर सकते हैं इलनेस से, प्रमोट करते हैं गुड हेल्थ से, इम्प्रूव करते हैं स्टैंडर्ड ऑफ हेल्थ, मेंटेन करते हैं क्वालिटी को, प्रमोट करते हैं मेंटल वेलबींग को, प्रमोट करते हैं सोशली और स्पिरिचुअली को, इम्प्रूव करते हैं हमारी सेल्फ एस्टीम को और मेंटेन करते हैं रेजिस्टेंस को। कभी भी अगर आपसे गुड पर्सनल hygiene इंक्लूड्स पूछे तो आपको ये चार पांच पॉइंट ज़रूर मेंशन करने हैं। सबसे पहले maintenance, maintaining personal cleanliness, Wearing proper work attire, जैसे कि आप इस डायग्राम में देख रहे हो शेफ का अलग रहता है एप्रन, और जो डॉक्टर होते हैं, जो सिस्टर्स होते हैं, उनका अलग रहता है। Following hygienic hand practices, avoiding unsanitary habits and action, maintaining good health and reporting illness. तो ये क्या पॉइंट्स आपके गुड पर्सनल hygiene इंक्लूड्स में। आपको ये सारे पॉइंट्स पता होने चाहिए, जैसे डेफिनेशन, पर्पस, प्रिंसिपल लिख रहे हैं तो आप ये लिख सकते हैं। नेक्स्ट है फैक्टर इन्फ्लुएंस ऑफ पर्सनल hygiene. सबसे पहला पॉइंट आपका है सोशल प्रैक्टिस। नेक्स्ट पॉइंट आपका है personal references, body language, socio economic status, health belief and motivation, cultural variables and physical condition. Social practices की अगर मैं बात करूँ तो आपकी जो भी सोशल और फैमिली इन्फ्लुएंस करती है hygiene पैटर्न पे, तो वो आपके केस में अंडर आएंगे सोशल प्रैक्टिसेस में। अब बॉडी इमेज या बॉडी लैंग्वेज कैसे अफेक्ट करती है? बॉडी इमेज की अगर मैं बात करूँ तो जो पर्सन का सब्जेक्टिव कॉन्सेप्ट होता है बॉडी के अपीयरेंस पे, वो अफेक्ट करता है आपके बॉडी इमेज पे, hygiene पे। नॉलेज बेस, अगर प्रॉपर नॉलेज है हर एक क्लाइमेट कंडीशन की तो ऑफकोर्स ये hygiene आप क्या करोगे, इन्फ्लुएंस करोगे पर्सनली में। नेक्स्ट क्या है सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस। अभी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं इकोनॉमिकली कैसे, तो वही चीज़ आप सेम मेंशन कर सकते हैं। Psychological factor, mental and psychological issues के कारण भी बहुत सारे hygiene प्रैक्टिसेस क्या होते हैं, इरेगुलर हो जाते हैं। नेक्स्ट क्या है nurses role in personal hygiene. आप कोई भी फाउंडेशन में प्रोसीजर पढ़ेंगे, टॉपिक पढ़ेंगे तो मेन आपको ये पत, ज़रूर पता होना चाहिए इसमें नर्स का क्या रोल है। Direct provision of hygienic care provide the nurse with an ideal opportunity for daily assessment. First point आपको ये क्लियर हो रहा है कि हमारा मेन फोकस, मतलब नर्स का मेन फोकस किस पे होता है, डेली असेसमेंट पे, जिससे हमारी हेल्थ की क्या कंडीशन को उनको आइडिया लगता है। The process of daily bathing, oral hygiene, care of hair, nails, massage from, form a vital part for the nurse patient interaction. Nurse patient interaction के बाद ही ये सारे प्रोसेस पॉसिबल है। The nurse should assess the needs of patient and identify related nursing problem. Of course ही बात है, जब हम एसेस करेंगे तभी हम लोग प्रॉपर को आइडेंटिफाई कर पाएंगे। The nurse need to collect further information about the patient identified problem. आप जितने भी फर्दर इन्फॉर्मेशन है वो सब कलेक्ट कर सकते हो पे-, पेशेंट से। नेक्स्ट है the nurse need to develop an appropriate nursing care plan in terms the data collected. Nursing care plan मतलब कि एनसीपी। एनसीपी तभी आप बना सकते हो जब आपको डायग्नोसिस क्लियर हो गए। डायग्नोसिस के लिए आपको पेशेंट के हर एक कंडीशन को असेस करना होगा। The nurse has to implement the nursing care plan to provide optimum quality of nursing care for individual patient. तो इसमें क्या होता है, जो हम लोग प्लान करते हैं, इम्प्लीमेंट करते हैं पेशेंट पे, फिर हम लोग एवेल्युएट करते हैं। एवेल्युएट इसलिए करते हैं अगर पेशेंट में सक्सेस है तो उसके बाद में हमारा जो नर्सिंग केयर प्लान है वो उसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर इवोल्यूशन में कुछ भी पॉजिटिवनेस या फिर कुछ भी इम्प्रूवमेंट नहीं मिलता तो अब हम लोग एनसीपी में जितना भी हमारा गोल है वो उसको क्या करेंगे, चेंज करेंगे, जिससे हमारे पेशेंट की जो भी प्रॉब्लम है वो हम उसको क्या करें, करेक्ट कर सकें, सक्सेसफुली इम्प्रूव कर सकें उसकी हेल्थ को। ये सारे पॉइंट्स आपके को रिलेट करते हैं एनसीपी नर्सिंग डायग्नोसिस यूनिट से। जब हम nursing care plan nursing diagnosis unit में पढ़ेंगे तो ये सब चीज़ों को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी से वो सिर्फ आप पॉइंट्स को समझने की कोशिश करिए, जब आप यूनिट पढ़ लेंगे तो आपको ये सारे पॉइंट्स ईजी लगेंगे। तो ये पॉइंट हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि किस तरीके से नर्सिंग केयर प्लान को हम लोगों को इवेलुएट करना है, कैसे एडजस्ट करना है। The nurse also participate in carrying out the physician order. Of course ये बात है, बिना फिजिशियन ऑर्डर के कोई भी प्रोसेस पेशेंट पे परफॉर्म नहीं होता है। The nurse has to motivate the patient to resume independence and responsibility for the care as condition permits. Of course ये बात है, जब जो नर्स होती है उनको मोटिवेट करना होता है पेशेंट्स को, साथ ही साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी बतानी होती है उनकी केयर के लिए। The nurse must apply knowledge of pathophysiology to provide good preventive hygienic care. अब ये पैथोफिजियोलॉजी क्या होती है? ये पैथोफिजियोलॉजी जब आप मेडिकल सर्जिकल या फिर कह सकते हैं एडल्ट हेल्थ nursing semester 3 और सेकेंड ईयर में पढ़ेंगे तब आपको क्लियर होगी पैथोफिजियोलॉजी। जनरली इसमें क्या होता है, हमारे इटियोलॉजिकल फैक्टर्स मतलब कॉजेज़ की वजह से ये बीमारी आपके अंदर साइन एंड सिम्टम्स कैसे करती है। तो एक इसका पूरा हर एक डिसीज़ का अलग अलग प्रोसेस होता है, हर एक डिसीज़ का अलग अलग होता है, तो उसको जब आप डिटेल में करेंगे उससे आपको क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, केयर। अब head to toe care, sorry, next आपका स्टार्ट होगा केयर से, हेड टू टो केयर। अब इसमें जो भी आप पढ़ेंगे तो सबसे पहले स्टार्ट होगा ओरल hygiene से। हम प्रोसीजर को नहीं डिस्कस करेंगे, सिर्फ और सिर्फ हम हेडिंग बाय हेडिंग डिस्कस करेंगे जिससे आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो।
सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे ओरल hygiene. ओरल hygiene का मतलब है cleanliness of the mouth. Oral hygiene include measures to prevent the spread of disease from the mouth and increase the comfort of the patient. Purpose क्या है? uh, हम लोग ओरल hygiene क्यों करते हैं? इससे हम लोग माउथ के इन्फेक्शन को ट्रीट और प्रिवेंट कर सकते हैं। हम लोग माउथ को फ्रेश और क्लीन कर सकते हैं। जो माउथ में म्यूकस मेम्ब्रेन जिसकी वजह से वो क्या होती है, ड्राई और क्रैक्ड हो सकते हैं, उसको रोक सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं। प्रिवेंट कर सकते हैं डेंटल कैरीज या फिर टूथ डिके जैसी बीमारी को। प्रिवेंट कर सकते हैं सोर्स, जैसे कि रिजल्ट में क्या आता है आपको अल्सरेशन। अल्सरेशन की वजह से सोर्स डेवलप होता है, लेकिन अगर जब हम लोग hygiene मेंटेन रखेंगे, क्लियर क्लीन रखेंगे माउथ को, तो ये सारी चीज़ें डेवलप नहीं होगी। नेक्स्ट टॉपिक आपकी बुक में मेंशन है bed bath. Bathing is an important intervention to promote hygiene.
Choice of the method depends on the nurse judgement as, मतलब कि क्या है, जो बेड बाथ, ऑफकोर्स ये बात है, अब जो हमारी बातें हैं वो इंपॉर्टेंट इंटरवेंशन है जो कि प्रमोट करता है hygiene को। लेकिन जो बेड बाथ है वो बात है हम लोग पेशेंट को कन्फाइन करते हैं बेड पे, मतलब कि जो पेशेंट है वो बेड है, बेड रिडन है, वो मतलब बेड से नहीं हट सकता और उसको हम लोगों को बाथ प्रोवाइड करनी है, उस बात में हम लोग क्या कहेंगे उसको बेड बाथ। ऐसे ही आपकी, अ, क्लीजिंग बाथ बहुत तरीके की होती है, मतलब डिफरेंट टाइप्स की होती हैं, आपको पता होना चाहिए क्योंकि एग्जाम में कभी-कभी पूछ लेते हैं। आपके बुक में मेंशन कर रखा है टाइप्स ऑफ क्लीजिंग बाथ। सबसे पहले पॉइंट है बेड बाथ। मैंने अभी बताया कि ऐसी बात जो पेशेंट को हम प्रोवाइड करेंगे जो पेशेंट बेड रिडन होता है, बेड पे होते हैं। नेक्स्ट है थेरापेटिक बाथ। इसका मतलब क्या होता है, ऐसे, ऐसे मेडिकेशंस जो, अ, पेशेंट की टॉपिकल मतलब उसकी स्किन पे अप्लाई करना है और पूरी बॉडी में, तो ऑफकोर्स ये बात है हम वाटर के थ्रू और उसको बाथ प्रोवाइड कर देंगे तो वो थेरापेटिक बाथ हो जाएगी। पार्शियल बाथ जो सिर्फ वो सिर्फ आपको क्लीनिंग पर्टिकुलर एरिया में करनी है, अ, जैसे कि बहुत, आप फॉर एग्जांपल किसी का फ्रैक्चर हुआ है पैर में तो उसका हाफ बॉडी में क्लीजिंग करनी है तो आप बेड पे करोगे उसको हम लोग कहेंगे पार्शियल बाथ। नेक्स्ट है टब बाथ या फिर बाथरूम बाथ। और एक पॉइंट आपका सेल्फ एडमिनिस्टर्ड बाथ। इसमें क्या होता है, आप सेम रहता है बेड बाथ की तरह, बस पेशेंट क्या होता है वो असिस्ट कर सकता है अपनी बात खुद से। एक मेथड है, आप देख रहे हो स्पंज टॉवल का बेड बाथ में कैसे करना है। सबसे पहले आपको ये टॉवल अपने हाथ के जो फिंगर्स होती है उसके ऊपर रखना है, प्लेस करना है, फिर वन साइड फ्लोट करना है, मतलब कि इसको इधर साइड फोल्ड करना है, फिर आपका जो अपर साइड होगा उसको फोल्ड करना है। जब आप फोल्ड करोगे तो आपका इस साइड से बन जाएगा। नेक्स्ट आपको ऊपर से टर्न करना है। तो ये एक तरीका होता है जब हम लोग कोई भी के मतलब प्रोवाइड करेंगे बाथ में, तो नर्स में, नर्स में जब हेल्थ केयर वर्कर करेंगे तो इस तरीके से करते हैं। जैसे कि ग्लव्स पहनने का एक अलग सा रूल होता है, उतार, उनको डिस्कार्ड करने का होता है। सेम एज आपको वियर करने का भी डिफरेंट होता है, गाउन का अलग होता है, वैसे आप इसको करेंगे। ऐसे बहुत सी जगह आप देखेंगे तो आपको इस बेसिक सी चीज़ों का ध्यान देना है। पेपर बैग बनाते हैं, पेपर बैग बनाने का भी तरीका अलग है। जब हम लोग, अ, फर्स्ट सेमे-, फर्स्ट सेमेस्टर में जब हम लोग, अ, बेड मेकिंग करते हैं तो हम लोगों को मिटन कॉर्नर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो वो सारे, अ, मेथड्स होते हैं। वैसे ये क्या मेथड है, एक फोल्डिंग स्पंज टॉवल का जो उसमें हम लोग यूज़ करते हैं बेड बाथ में। बहुत ही सिंपल सा डायग्राम बना है तो इससे आपको क्लियर भी हो रहा होगा। नेक्स्ट hygiene आपके क्लियरेंस की अगर मैं बात करूँ तो फेस के लिए, आर्म्स के लिए, चेस्ट के लिए, एब्डोमेन के लिए और बैक के लिए है।
Next legs, pubic region, after care, तो ये सारी चीज़ आपके प्रोसीजर में आ जाएगी। जब आप प्रोसीजर पढ़ेंगे तब आपको क्लियर होगा कि कैसे आपको करना है। फॉर एग्जांपल देख रहे हैं केयर ऑफ आइज में किस तरीके से डायग्राम है। मेरे अकॉर्डिंग आप हर एक प्रोसीजर को पढ़िएगा। अगर आपको जिस प्रोसीजर में प्रॉब्लम हो उस प्रोसीजर को आप मेंशन कर दीजिएगा, मैं आपको सेपरेटली वीडियो प्रोवाइड कर दूंगी प्रोसीजर के लिए। नेक्स्ट आपका केयर है आईज के लिए, आई के लिए, ईयर के लिए, नोज़ के लिए। तो ये हर एक, अ, पार्ट के लिए हर एक प्रोसीजर अलग यूज़ होता है। बस इक्विपमेंट्स आपको पता होना चाहिए, प्रोसीजर बाकी आप अच्छे से खुद से कवर अप कर सकते हैं। नेक्स्ट hygiene यूनिट में, अ, आपका मेंशन है care of hand, feet, nails. तो ये, आ, मैं ये तो नहीं कह सकती कि आपके, अ, कॉलेज में बताते हैं कि नहीं। मेरे में कॉलेज में कुछ, अ, टॉप कुछ प्रोसीजर बताए हैं डमी पे, हाँ, तो कुछ जो, जो बताए जाते हैं वो हमारे लिए इम्पोर्टेंट एज यूजुअल बन जाते हैं। तो आपके कॉलेज में, अ, क्या इम्पोर्टेंट है क्या नहीं वो तो नहीं जानती, बट हाँ जो यूनिवर्सिटी के लिए इम्पोर्टेंट होगा वो प्रोसीजर मैं आपको सेपरेटली बाद में ज़रूर प्रोवाइड करूँगी, आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। नेक्स्ट हम स्टार्ट करते हैं बैक केयर और बैक मसाज। ये भी आपका प्रोसीजर में आएगा। इसमें, अ, आपको तीन से चार मसाज होती हैं और बैक केयर की। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रोसीजर में से एक है। ये प्रोसीजर, अ, के फिफ्टीन स्टेप्स होते हैं और वन बाई वन आपको सारे आने चाहिए। और ये सबसे बेसिक सा है, मतलब जब मैंने देखा था ना फिफ्टीन प्रोसीजर का तो मुझे बहुत डर लग रहा था और मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं इसे नहीं कर पाऊंगी, लेकिन इसमें बहुत ही सिंपल सा और बैक केयर प्रोसीजर की तो मैं कह रही हूँ हंड्रेड एंड टेन परसेंट कि इसकी मैं वीडियो प्रोवाइड करूँगी, उस वीडियो से आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा बैक केयर, बैक मसाज और बैक रब, क्योंकि इसमें मसाज भी आती है, आपको कौन सा आर्टिकल्स यूज़ करता है और किस तरीके से आपको यूज़ करना होता है। मेरे according back care, back massage, back rub आप एक बार ज़रूर पढ़िएगा। अगर कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा। नेक्स्ट हमारा थ्योरी पर्पस अगर मैं बात करूँ तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है assessment of pressure ulcer using Braden scale and Norton scale. तो आपको पता है जो हमारे प्रेशर अल्सर्स है तो या बेड सोर्स होते हैं तो उनको हम दो स्को-, दो स्केल से क्या करते हैं, मेजर करते हैं। सबसे पहले हमारा है Norton pressure sore risk assessment. इसमें क्या होता है आपको ऑफकोर्स ये बात है, इसमें आपके physical condition, mental condition, activity, mobility और इनकंसिस्टेंसी पे मेंशन कर रखा होता है। मा मतलब कि नंबर, नंबर के आगे क्या रहेगा उस स्केल में आपको नंबर मेंशन होते हैं वन टू थ्री फोर करके और आपको लेबल करना होता है। जैसे कि फिजिकल कंडीशन जब आप करेंगे, अगर फोर आ रहा है तो गुड है, थ्री है फेयर है, अगर टू है तो पुअर, वन है वेरी बैड। सेम ऐसे ऐसे मेंटल कंडीशन में रहता है, एक्टिविटी में रहता है, मोबिलिटी में रहता है और आपका इन
कॉन्टिनेंस में रहता है। ब्राडन स्केल की अगर मैं बात करूँ तो ब्राडन स्केल में स्कोर आपका रहता है सेंसरी परसेप्शन पे, मॉइस्चर पे, एक्टिविटी पे। अगर आपको कभी भी एग्जाम पर्पस में ये नॉर्टन स्केल और आपको ब्राडन स्केल पे आ जाए कि आपको डिफरेंस करना है या फिर इनके आपको नंबर्स लिखना है, तो आप हमेशा याद रखिएगा आपको एक्टिविटीज़ पे रखना होता है। एक्टिविटी एक ऐसा पॉइंट है जो आपको डिफ्रेंशिएट कर सकता है नॉर्टन और ब्राडन में। अगर मैं बात करूँ एक्टिविटी की तो एम्बुलेंट में आप देख रहे हो फोर है, वॉक विद हेल्प में थ्री है, चेयर बाउंड में टू है और बेड फास्ट में वन है। अगर आप इसमें देख रहे हो तो इसमें क्या वॉक सॉरी वॉक फ्रिक्वेंटली में फोर है, वॉक ओकेजनली में थ्री है, चेयर फास्ट में टू है और बेड फास्ट में वन है। अब ये स्कोर्स डिफाइन कर दिया और हेडिंग्स के अकॉर्डिंग। एम्बुटेंट का मतलब होता है कि उसका कोई भी पर्सन है एम्ब्यूटेटरी हुआ है और वो अपने बेड से मूव नहीं कर सकता है, तब आपका आएगा फोर। जब वो किसी की हेल्प के साथ वॉक कर सकता है, मतलब फ्रैक्चर है आपने उसको पकड़ा के वॉक करा लिया, तो उसमें आप क्या दोगे, उसको थ्री दोगे। चेयर बाउंड मतलब चेयर से रिलेटेड है, मतलब चेयर किस हेल्प से या फिर दो उस पर लग रहा है तो उसका स्कोर क्या आएगा टू। बेड फास्ट है कि अब बेड से उतरना चढ़ना अपना कर ले रहा है तो उसका क्या जाएगा वन। तो आप समझ गए कि किस अकॉर्डिंग आपको करना है। मेनली आपको समझना आप बस इतना सा है, नॉर्टन स्केल में ये सारे पॉइंट्स मेंशन होते हैं। अगर नॉर्टन स्केल और ब्राडन स्केल आ जाए तो आपको एक्टिविटी पे दोनों पे ध्यान देना है। एक्टिविटी एक ऐसी चीज़ है जो दोनों चीज़ में आपको क्या करिए, डिफरेंस करिए, क्योंकि नॉर्टन स्केल और ब्राडन स्केल के हर एक पॉइंट्स में बहुत डिफरेंस है, आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो एक्टिविटी में चार चार पॉइंट है जो आपको डिफरेंस करें नॉर्टन और ब्राडन में।
नेक्स्ट आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है केयर ऑफ प्रेशर पॉइंट्स या फिर बेड सोर। बेड सोर या प्रेशर सोर या फिर उसको हम लोग कहते हैं डिकबिटस अल्सर। ये सब अल्सर आपके स्किन पे हो जाते हैं। जो पेशेंट बेड रिडन होते हैं, अपने बेड से नहीं मूव कर पाते हैं, उनका सरफेस जो स्किन का होता है वो बेड के सरफेस से बहुत ही ज़्यादा क्लोज होता है, जिसमें कोई भी मूवमेंट नहीं होता है। वहाँ पे क्या हो जाता है, अल्सर्स का फॉर्मेशन होता है। ये अल्सर इस तरीके से बहुत ही ज़्यादा गहरे हो जाते हैं, घाव डीप हो जाते हैं, जिसकी वजह से वो बहुत ही क्या करते हैं, डेथ कॉज करते हैं टिश्यू की, जिसकी वजह से हम लोगों को उनको प्रिवेंट करने के लिए उनकी केयर करनी है।
पर्पस क्या है, मतलब हम लोग केयर ऑफ प्रेशर पॉइंट्स का पर्पस क्या है, तो इससे इम्प्रूव कर सकते हैं सर्कुलेशन को, फैसिलिटेट कर सकते हैं हीलिंग को। क्योंकि अब फॉर एग्जांपल ये बैक है और यहाँ पे अल्सर हुआ है, आपने नहीं ध्यान दिया एक दिन तो ये अल्सर और डीप हो गया, अगर आपने दो दिन नहीं दिया और डीप हो गया, तो तीन दिन में अल्सर आपका इतना होगा। तो इसको आपको हील करने के लिए क्या करना है, इसकी केयर करनी होगी। इसकी जब केयर कर, इसकी जब केयर करोगे तभी तो आप हील कर पाओगे।
इसीलिए to facilitate healing, to prevent infection. अब यहाँ पे इतना माइक्रोब्स, यहाँ पे इतने माइक्रोब्स बैक्टीरिया हैं, इतने माइक्रोब्स हैं, तो ये पूरी बॉडी में ट्रांसफर हो जाएँगे ना, इसको हम लोगों को प्रिवेंट करना होगा, इसको हमें क्या करना होगा, रोकना होगा। To to prevent further damage, prevent further damage तीन दिन में यहाँ तक और चौथे दिन अगर नहीं देखेंगे तो बढ़ जाएगा, पाँचवें दिन नहीं देखेंगे तो बढ़ जाएगा। तो हमें क्या करना है, प्रिवेंट करना है और ट्रीट करना है बेड सोर को। अगर हम इसे ट्रीट करेंगे, इसे ट्रीट करेंगे, इसे ट्रीट करेंगे, इसे ट्रीट करेंगे, तब हम स्किन के लेवल पे ला पाएँगे ना। तो हमें ट्रीट करना है अपने बेड सोर्स को। कॉजेस क्या है जिसकी वजह से प्रेशर सोर्स हो रहा है, तो आपके चार कॉज हैं। सबसे पहले डायरेक्ट और इमीडिएट कॉज, मतलब कि एक ऐसा प्रेशर जो कॉज कर रहा है आपकी बॉडी पे, आपका वो क्या हो सकता है, कोई भी वेट के कारण। फ्रिक्शन, फ्रिक्शन स्किन के रफ बेडिंग कॉज पे हो रहा है, जिसकी वजह से स्किन में क्या हो रही है, इंजरी हो रही है। फ्रिक्शन कैसे हो सकता है, रिंकल्स, रिंकल्स की वजह से या फिर बेड क्लॉथ्स क्रैम्प्स की वजह से। तो ये सारे रीजंस आते हैं आपके फ्रिक्शन के। नेक्स्ट मैं बात करती हूँ मॉइस्चर की। अगर स्किन कांटेक्ट में मॉइस्चर बहुत ज़्यादा से तो वो क्या कॉज कर सकता है, अल्सर कॉज कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल अब बेड रिडन पेशेंट है, यहाँ पे आप देख रहे हो ये पेशेंट है और इसकी लिनन है। फॉर एग्जाम्पल आपने यहाँ पे कोई भी आईवी सेट का, का करा और जिसकी वजह से लीक हो गया, तो ये लिनन क्या हो गई आपकी, सॉइल्ड हो गई, या फिर कह सकते हो वेट हो गई, या फिर कभी कभी कैथेटर की वजह से यूरिन भी हो जाता है, जिसकी वजह से ये क्या हो जाती है, वेट हो जाती है। तो अब ये गीली लिनन हो गई आपकी, वेट हो गई है, और जो पेशेंट है वो पैरालाइज है या बेड रिडन है, कुछ कोमा में है, स्ट्रोक में है, ऐसी कंडीशन में जो नहीं बता पा रहा है कि जो लिनन है वो हमें वेट लग रही है, हमें ड्राई करने की उसे ज़रूरत है। तो आप ऑफकोर्स ये बात है, जब आप ध्यान नहीं दोगे तभी तो ऐसी कंडीशन पेशेंट में आएगी। पहली चीज़, जब ऐसी कंडीशन डेवलप होती है तो इसकी वजह से मॉइस्चर डेवलप होता है, वो मॉइस्चर आपके स्किन के इंटैक्ट में आता है और ज़्यादातर इसमें क्या होता है, धीरे धीरे सोर्स होते हैं, सोर होता है, सोर, सोर के बाद धीरे धीरे ये अल्सर फॉर्मेशन करते हैं, अल्सर के बाद में फिर डेथ कॉज कर देते हैं अगर आप इसकी केयर नहीं करोगे तो। Pressure of pathogenic organism, of course ये बात है, पैथोजेंस बहुत ही जल्दी इन्फेक्शन कॉज करते हैं स्किन में। अगर पैथोजन से आपको सेफ रहना तो आपको hygiene पे ज़्यादा फोकस करना है। नेक्स्ट ये कॉमन साइट, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर कभी भी आपसे केयर पूछ लिएगा ना तो आपको कॉमन साइट ज़रूर बतानी है। तो आप जानते हो कि पोजीशन बहुत तरीके की होती है, बहुत टाइप्स की पोजीशन आती है। मेरे अकॉर्डिंग तो आठ से दस तो पोजीशन के सिर्फ और सिर्फ नाम होंगे जो आपको पता होंगे, लेकिन आप कॉमन याद कर लीजिए। जैसे कि मैं अगर बताऊं तो मुझे दो पोजीशंस के पॉइंट्स याद है जहाँ पे बेड सोर हो सकता है, एक सुपाइन का एक प्रोन का। मेरे अकॉर्डिंग आप भी वो लर्न कर सकते हैं। सुपाइन में आप एक बार इमेजिन करिए, एक पेशेंट है, डोंट जज माई ड्राइंग क्योंकि मैं सिर्फ एक्सप्लेन कर रही हूँ। तो सुपाइन पोजीशन पे है तो उसका हेड क्या है, फॉरवर्ड है। तो अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे ऑसिपिटल, स्कैपुला और जो आपका सैक्रल रीजन होता है और साथ में आपका हिप्स और एल्बो, ये सब आपके सुपाइन में रहेंगे, मतलब बेड कॉन्टेक्ट में रहेंगे। जो बेड कॉन्टेक्ट में रहेगा वो आपका बेड सोर करेगा। तो सुपाइन पोजीशन में आपका ये हो जाएगा। प्रोन में आपका जो हेड होगा वो डाउनवर्ड हो जाएगा। जब डाउनवर्ड होगा तो इस तरीके से आपकी बॉडी रहेगी, राइट, प्रोन में। तो आपके क्या रहेंगे, ईयर्स आपके बेड पे रहेंगे, चीक्स आपके बेड पे रहेंगे, आपका जितना भी, अ, ब्रेस्ट फीमेल में रहता है या जेनिटेलिया रहता है, नीज टोज है, तो आपका ये प्रोन में रहेंगे। तो आप इस तरीके से, अ, स-, समझ के भी याद कर सकते हैं और अगर सिंपली आपको समझ में आ रहा है तो आप वैसे भी कर सकते हैं। लेकिन हाँ, कॉमन साइट इंपॉर्टेंट है, आपको एटलीस्ट, अ, कोई दो पोजीशन की प्रॉपरली आपको पता होनी चाहिए। वैसे तो हर एक पोजीशन की अलग से दे रखी होती है, लेकिन इतना डिफिकल्ट हो जाता है समझने के लिए। आप डायग्राम ज़रूर देखा करो, डायग्राम से आधी से ज़्यादा चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। मेरे हिसाब से अगर फाउंडेशन ऑफ नर्सिंग में आपने प्रोसीजर और डायग्राम के बेसिस पे टॉपिक कर लिया तो आपका foundation of nursing cover up है, मतलब बिल्कुल ही क्लियर है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं clinical manifestation of pressure sore. मतलब कि, अ, आपको क्या ऐसे साइन एंड सिम्टम्स मिलेंगे जो प्रेशर सोर के होते हैं। वहाँ पे रेडनेस, मतलब कि रेड रहेगा, आपको हीट मिलेगी, टेंडरनेस रहेगा। टेंडरनेस का मतलब ये होता है इस तरीके से, मतलब अंदर की ओर डिस्कम्फर्ट एरिया में मिलेगा। जो एरिया होगा वो बहुत ही ज़्यादा कोल्ड होगा टच पे, इनसेंसिटिविटी होगा, लोकल एडिमा होगा, lateral area become blue purple. क्यों ब्लू पर्पल होगा? वहाँ पे आपको, वहाँ पे ब्लड सप्लाई नहीं प्रॉपर हो पाएगी, जिसके कारण वहाँ पे क्या हो जाएगा, ब्लू हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, प्रेशर की वजह से सर्कुलेशन कट ऑफ होगा, गैंग्रीन डेवलप होगा अफेक्टेड एरिया पे, और कैसे हो जाएगा, स्लज्ड हो जाएगा। नेक्स्ट है प्रिवेंटिव मेजर। ऐसे आप बेड सोर को कैसे प्रिवेंट कर सकते हो? तो सबसे पहला पॉइंट है कंफर्म करेंगे कि कहाँ पे हाई रिस्क पेशेंट को डेली एग्जामिनेशन पे कहाँ पे है, मतलब साइन एंड सिम्टम्स पहले कंफर्म करेंगे। उसके बाद में रिलीफ करेंगे प्रेशर को, जैसे कि हम लोग यूज़ करेंगे कंफर्ट डिवाइस का। कंफर्ट डिवाइस में आप क्या यूज़ कर सकते हो, आप air mattress, water mattress use कर सकते हो, पिलो यूज़ कर सकते हो, रिंग्स यूज़ कर सकते हो। पोजीशन चेंज करोगे हर दो घंटे पे। साथ ही साथ फ्रिक्शन को अवॉइड करने के लिए जो आपकी लिनन होगी वो रिंकल फ्री होनी चाहिए, सॉइल नहीं होनी चाहिए, आपकी रिंकल कैसी वेट नहीं होनी चाहिए, ड्राई होनी चाहिए। आपको, अ, रीस्ट्रेंट का यूज़ करना है। रीस्ट्रेंट मेरे अकॉर्डिंग आपको पता होना चाहिए, नहीं है तो मैं बता देती हूँ। अ, जो आपका बेड होता है बेड के पास में यहाँ पे साइड रेल्स लगे होते हैं। जो पेशेंट अनकॉन्शियस होते हैं, कभी सेमी कॉन्शियस होते हैं, वो कभी कभी बहुत ही साइकेट्रिक पेशेंट में भी होता है, वो क्या करते हैं, अपने ट्यूब्स को खींच देते हैं या फिर वो गिर जाते हैं। तो रीस्टेंड करने का मतलब होता है उनके हाथ को इस रेल से हल्के से हम लोग क्या कर देते हैं, टक कर देते हैं। मतलब ऐसे नहीं कर, करते टाइटली कि उनका जो ब्लड फ्लो है वो रुक जाए, उनको प्रॉब्लम हो, बट हाँ उनकी सेफ्टी के लिए करते हैं और उनकी परमिशन लेके करते हैं। तो उसको रीस्टेंड करते हैं। आगे हम यूनिट में पढ़ेंगे डिटेल में, उससे आपको क्लियर हो जाएगा। और रीस्टेंट मेरे अकॉर्डिंग फाउंडेशन फर्स्ट में आप पढ़ चुके हैं, अगर आपको ना याद हो तो बताइएगा, रीस्टेंट की सेपरेट वीडियो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी। नेक्स्ट है preventive measure of bed sore के पॉइंट्स आपके। प्रिवेंटिव मॉइस्चराइजर आपको चेंज करना है लिनन का, जिससे कोई भी प्रॉब्लम ना हो पेशेंट को। नेक्स्ट पॉइंट है अवॉइड करना आपको मैकेनिकल फिजिकल इंजरी को, जैसे कि इम्प्रॉपर फिटिंग, मतलब आप कोई भी केस है पेशेंट का बर्न का या फिर हॉट कोल्ड एप्लीकेशन को, तो वो आपको चेक करके एसेस करके ही अप्लाई करना है। यूज़ करना है ब्रेड क्रेडल का, जिससे वेट लिफ्ट रहे, बेड लेलन जो पेशेंट की है वो क्या है उस पर ज़्यादा ना रहे, फ्रीली रहे, मूव करते रहे। सप्लाई करना है वेल बैलेंस डाइट को, एडुकेट फ्लूइड्स को। ऑफकोर्स ये बात है, जब पेशेंट को हील करना है, इन्फेक्शन से प्रिवेंट करना, उसको हेल्थ को प्रमोट करना, तो उसकी हेल्थ के लिए आपको कैसा डाइट लेना है, एक वेल बैलेंस डाइट को चूज करना है। नेक्स्ट हेडिंग है stages and degree of pressure sore. Stages की अगर मैं बात करूँ तो इसमें थ्री स्टेज या फिर थ्री डिग्री होती है, first degree, second degree, third degree. First degree में क्या होता है, स्किन से वो सिर्फ रेड और टेंडर रहती है, मतलब कि लाल, और आपको थोड़ी सी गहराई में दिखती है, इन्फ्लामेटरी थोड़ी सी सूजी हुई दिखेगी और वहाँ पे छूने पे क्या होगा, दर्द होगा। सेकेंड डिग्री, सेकेंड स्टेज में क्या होगा, स्किन ब्लू हो जाएगी, मॉल्टन हो जाएगी, मतलब कि वहाँ पे ब्लड सप्लाई नहीं हो रहा, सर्कुलेशन कट ऑफ हो गया, वहाँ पे गैंग्रीन का डेवलपमेंट होगा और एपिडर्मिस कैसी होगी, ब्रेक फट रही होगी स्किन। नेक्स्ट क्या है, थर्ड डिग्री, यहाँ पे क्या होगा, सुपरेशन होगा, स्लजिंग हो गई, साथ ही साथ में बरो राइट डाउन पे बोन्स होंगे, मतलब इतना ज़्यादा स्किन गल जाएगी, अब वहाँ बोन्स भी आपको नेकेड आई से दिखेंगी। तो ये क्या थे, थ्री स्टेजेस थी, थ्री डिग्री थी जो मेंशन है प्रेशर सोर के बेसिस पे। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे हर एक डिग्री पे आपको कैसे क्यूरेटिव मेजर्स को यूज़ करना है। सबसे पहले है फर्स्ट डिग्री। आपको सबसे पहले तो डिटेक्ट करना है साइन एंड सिम्टम्स पेशेंट के पे कि कौन से बेड सोर पे हैं। उसके बाद में उनके जितने भी प्रिवेंटिव मेजर्स है, केयर्स है, उनको फर्दरली उनको बता के एक्सप्लेन करके यूज़ करना है। बैक केयर के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं वो यूज़ करने, मसाज यूज़ करनी है, क्योंकि अभी फर्स्ट डिग्री पे अगर हम लोग नहीं रोकेंगे तो वो सेकेंड डिग्री में बहुत जल्दी कन्वर्ट हो जाएगा। और जितना भी हमारा मतलब पोर्शन रहेगा अफेक्टेड एरिया, वहाँ को हम लोग सर्कल करेंगे यूज़ करके कैसे, सर्कुलर मोशन में। तो नेक्स्ट आपका पॉइंट है सेकेंड डिग्री। सेकेंड डिग्री के ट्रीटमेंट में कैसे करेंगे? सेकेंड डिग्री के ट्रीटमेंट है सबसे पहले तो फिजिशियन का ऑर्डर लेंगे, जो अल्सरेटेड एरिया उसको इन्फेक्शन से प्रिवेंट करने के लिए वो यूज़ करेंगे। नॉर्मल सलाइन मतलब एनएस का यूज़ करके उस एरिया को क्लीन करेंगे, क्लीन करके हाइड्रोजन पेरोक्साइड सॉल्यूशन को यूज़ करेंगे जो कि कट ऑफ कर देता है स्लज को। अप्लाई करेंगे हीट को जो हीलिंग में हेल्प करता है वुंड को, और 100 वॉट इलेक्ट्रिक बल्ब यूज़ करते हैं 10 मिनट पे। ये आपका एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो बुक में मेंशन है सेकेंड डिग्री में और जो फर्स्ट डिग्री से आपको डिफरेंट करता है। नेक्स्ट है आप अप्लाई करोगे zinc oxide as a ointment on the surface of the wound. Ointment क्या होता है जो आप स्किन पे अप्लाई करते हो, आप इसमें क्या अप्लाई करोगे zinc oxide. Third degree, third degree में आपको क्या करना है, जो बेड सोर है सबसे पहले तो इन्फॉर्म, सबसे पहला काम आपको इन्फॉर्म और रिपोर्ट तो वार्ड सिस्टर और फिजिशियन को करना है, क्योंकि वो ही आपको फिजिशियन ऑर्डर देंगे, उस बेसिस पे आप वर्क करोगे। वो इन्फेक्शन को ट्रीट करेंगे, अप्लाइंग करेंगे सोफ्रामाइसिन ऑइंटमेंट जो कि लोकली यूज़ करते हैं। ये एक एंटीबायोटिक है। एंटीबायोटिक क्या करता है, जो बैक्टीरिया की सेल वॉल होती है उसको ब्रेक करता है, लाइसिस करता है, जिसके बैक्टीरिया की क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। हम लोग न्यूट्रिशन को बहुत ही हाई में प्रोवाइड करेंगे जिसमें प्रोटीन और विटामिन क्या हो, ज़्यादा हो। हम लोग कोशिश करेंगे कि जो उनका एरिया वो क्लीन रहे बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि उसको अगर नहीं क्लीन करेंगे तो और भी सीवियर केस बन जाएगा, डेथ कॉज भी हो जाती है ना। तो हाइड्रोजन परऑक्साइड का यूज़ करेंगे दिन में दो बार, जिससे हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्लीन कर सकें। तो ये first degree, second third degree, third degree में ये क्यूरेटिव मेथड्स जो आपको यूज़ करना है। आफ्टर केयर में क्या करना है, मतलब जब कोई भी केयर दो, फर्स्ट डिग्री दो या सेकेंड डिग्री दो या थर्ड डिग्री, इन तीनों के बाद में पेशेंट को आफ्टर केयर देनी है। आफ्टर केयर में मतलब फॉर एग्जाम्पल आप वहाँ पे मसाज दे रहे हो और मसाज दे के छोड़ के चले आओ, तो ये तरीका नहीं होता। आपको आफ्टर केयर, आप उसके बाद प्रोसीजर करने के बाद आप क्या करोगे, पेशेंट को कंफर्टेबल पोजीशन दोगे, उसको कंफर्टेबल डिवाइस दोगे। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने पेशेंट को लिटाला है, लिटालने के बाद में यहाँ पे मैट्रेस दो, नहीं तो पिल्लो का यूज़ करो। ये क्या आता है आपके कंफर्ट डिवाइस। फिर पेशेंट को फ्रीक्वेंट इंटरवल्स के बाद में उसकी पोजीशन चेंज करनी है, जैसे कि अभी सुपाइन पोजीशन है, दो घंटे बाद में हमने लेटरल पोजीशन दे दी, राइट लेटरल दो घंटे बाद दी है तो दो घंटे बाद लेफ्ट लेटरल देनी है, फिर सिम्स दे देनी है। तो ये क्या पोजीशन को चेंज करते रहना है। फिर आर्टिकल्स को रिप्लेस करना है, रिप्लेस करने के बाद में आपको हैंड वॉशिंग करनी है, हैंड वॉशिंग के बाद में रिकॉर्डिंग और रिपोर्टिंग करनी है, या फिर आप कह सकते हो डॉक्यूमेंटेशन करना है। तो ये आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, इसीलिए मैंने उसको डिटेल में डिस्कस करा। अगर बेड सोर में कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन करके अपने डाउट्स को जरूर क्लियर करेगा। बेड सोर आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बाकी आपके जितने भी प्रोसीजर हैं केयर के hygiene से रिलेटेड वो आप सब पढ़ लीजिएगा। मेरे अकॉर्डिंग थ्योरी पोर्शन में hygiene यूनिट में आपके लिए इतना इम्पोर्टेंट है। अगर आपको कोई भी डाउट हो यूनिट hygiene से रिलेटेड या कोई भी टॉपिक आपको मिस लग रहा है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिए। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.